तो एवरीवन, आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। भारत का सामान्य ज्ञान प्लस कंप्यूटर का सामान्य ज्ञान प्लस छत्तीसगढ़ का सामान्य ज्ञान। कल के वीडियो में हमने देखा था कि कंप्यूटर के टोटल 50 एमसीक्यू देखे थे, जिसके बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो हॉस्टल वार्डन में कंप्यूटर में 50 नंबर के प्रश्न पूछे जाते हैं, जिसमें आपको 25 नंबर लाना अनिवार्य है। अगर आप 25 नंबर नहीं लाते तो आप एग्जाम में फेल माने जाएंगे, आपका पेपर चेक नहीं होगा। इसीलिए मैं आप सभी को बता रहा हूँ कि कंप्यूटर का डेली क्लास करते रहिए। हमारे यूट्यूब चैनल पर बिल्कुल क्लास कराई जा रही है। जो लोग हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो जल्दी से जाइएगा, वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। लेटेस्ट टाइम पर लेटेस्ट वीडियो अपलोड की जा रही है। आप देख सकते हैं कि हमारे प्लेलिस्ट पर बिल्कुल हॉस्टल वार्डन एसआई भर्ती यानी कि दोनों ही क्लास बिल्कुल समय पर कराई जा रही है। जो लोग मैथ्स में कमज़ोर हैं तो मैथ्स की क्लास भी कराई जा रही है शाम पाँच बजे की, ठीक है। ये आज की क्लास है शाम सात बजे की, जो कि आपके छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान प्लस भारत का सामान्य ज्ञान देखने वाले हैं, ठीक है। ऐसे ही आपके एग्जाम में बिल्कुल पूछे जाने वाले हैं। अगर जो लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से जाइएगा, वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन की घंटी को ऑल पर सेट कर लीजिएगा। जब भी मैं ऐसे ही रिलेटेड वीडियो अपलोड करूँगा नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको मिल जाएगा, ठीक है। ये आपका टेस्ट चल रहा है, ठीक है। जो लोग टेस्ट दिलाना चाहते हैं जल्दी से यहाँ पर जुड़ जाइएगा। टेस्ट चल रहा है ऑनलाइन क्लासेस के साथ, ठीक है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। टोटल हम भारत का सामान्य ज्ञान देखेंगे, उसके बाद छत्तीसगढ़ का सामान्य ज्ञान देखने वाले हैं। डेली आपको क्लासेस कराई जा रही है। जो लोग तैयारी करना चाहते हैं या पहले से हॉस्टल वार्डन की तैयारी कर रहे हैं उन युवाओं के लिए ये बेस्ट क्लास लेकर आया हूँ, ठीक है। डेली क्लासेस चल रही है, टोटल आपको पचास पचास एम सी क्यू कराया जा रहा है, बिल्कुल फ्री क्लास है, निःशुल्क। डेली आप क्लास करते रहिएगा, सिलेक्शन लेकर जाइएगा, ठीक है। वैकेंसी आई है ना आया, वैकेंसी कब आ रही है ये आपको ज़रूरी नहीं है, आपको तैयारी करना है और सिलेक्शन लेना है, ठीक है। तो चलिए आपका पहला क्वेश्चन है कि अनुवांशिक का जनक कौन है। जल्दी से कमेंट कीजिएगा, अनुवांशिकी का जनक किसे कहते हैं या कौन होता है, ठीक है। चलिए राधा का आंसर आ गया डी, मोहन का भी आंसर डी आ रहा है, सीता का भी आंसर डी आ रहा है, रीघा का आंसर भी डी आ रहा है, मानव का आंसर भी डी आ रहा है, गोलू, राकेश, मनोज, पूजा सिन्हा, क्या नाम है इसका, राकेश सिन्हा ना, राकेश सिन्हा, पूजा सिन्हा, सीमा बघेल। चलिए बहुत लोगों का आंसर आ चुका है। यहाँ पर मेडलिप भी आ रहा है, तो यहाँ पर मेडलिप नहीं होगा, आपका आंसर डी होगा। जितने भी आंसर डी में गए हैं वो आपका होगा। अनुवांशिकी का जनक कौन है, तो आपका ग्रेगर जॉन मेंडल है, ठीक है। ये विज्ञान से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए जनगणना 2011 के अनुसार छत्तीसगढ़ में जनसंख्या की वृद्धि का प्रतिशत कितना है? जनगणना 2011 के अनुसार बार बार इस जनगणना से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मैं आप सभी को बताया था। और कल के क्लासेस में हमने मिट्टी वाले क्लासेस देखा था, जिसमें आप सभी की याद रखना कि दोमट मिट्टी, लाल पीली मिट्टी, यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है।
देखिए जनगणना 2011 के अनुसार छत्तीसगढ़ में जो जनसंख्या की वृद्धि प्रतिशत है क्या है? 99.61 प्रतिशत या फिर 20.61 प्रतिशत या फिर 21.61 प्रतिशत या फिर आपका 22.61 प्रतिशत। तो जल्दी से कमेंट कीजिएगा क्या आएगा आंसर। बहुत लोगों का आंसर सी आ चुका है और बहुत लोगों का आंसर डी आ रहा है और बहुत लोगों का आंसर क्या आ रहा है, बी आ रहा है, ए किसी का नहीं आ रहा है। ठीक है, तो जनगणना 2011 के अनुसार छत्तीसगढ़ में जनसंख्या का वृद्धि होता है ये आपका 22.61 प्रतिशत होता है। जितने भी ऑप्शन डी में गए हैं उनका बिल्कुल सही आंसर आया है। कितने लोगों का आंसर आ चुका है यहाँ पर? राकेश का है, मीना का है, क्या नाम है इसका, मंजुलिका, मंजुलिका का है। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। ये देखिए, अब गुड मॉर्निंग क्यों लिख रहे हो भाई, गुड इवनिंग लिखो ना। सात बजे की क्लास चल रही है, शाम सात बजे की, तो गुड इवनिंग लिखो ना, गुड आफ्टरनून क्यों लिख रहे हो? गुड इवनिंग, सॉरी, ओके कोई बात नहीं, होता है मिस्टेक। ओके चलिए, कितने लोगों का आंसर आ रहा है डी? हाँ बिल्कुल सही है सभी लोगों का। चलिए 83 का क्वेश्चन देखते हैं कि अशोक के शासनकाल में पाटलिपुत्र में आयोजित तृतीय बौद्ध संगति का सभापति कौन है? जो देखिए अशोक की जो शासनकाल में पाटलिपुत्र में जो आयोजित किया गया था तृतीय बौद्ध संगति, इसके सभापति पूछा गया। ठीक है, सभापति पूछा गया है। कितने लोगों का आंसर आ रहा है? बी आ रहा है आंसर। ठीक है, बिल्कुल सही है, मोगलीपुत्र तिस्स है। ठीक है, चलिए भारत तथा चीन के बीच अंतर्राष्ट्रीय बाउंड्री है। भारत और चीन के बीच कौन सा अंतर्राष्ट्रीय बाउंड्री है? जल्दी से कमेंट कीजिएगा। Answer A Radcliffe line या फिर मैकमोहन लाइन या फिर डूरंड लाइन या उपरोक्त में से कोई नहीं। जल्दी से कमेंट कीजिएगा। चलिए कितने लोगों का आंसर आ रहा है? सी आंसर आ रहा है, लेकिन ये सी आंसर नहीं होगा। चलिए बी आंसर आ रहा है किसका? सीमा, राहुल, मोकन, मोहन, गीता, ए। ए किसका आ रहा है? रजनी, सीमा, गोलू। दोनों में कमेंट ना करें ना, यहाँ पर आप एक आंसर लगाइए, अच्छा आपको गलत हो जाएगा। भारत तथा चीन के बीच अंतर्राष्ट्रीय जो रेखा है, कौन सी रेखा है? मैकमोहन रेखा, बिल्कुल सही है। जितने भी ऑप्शन बी लगाए हैं उनका बिल्कुल सही होगा। ठीक है, रेड क्लिफ किसका है? भारत और पाकिस्तान का, भारत व पाकिस्तान का। ठीक है, आंसर ए होगा। जबकि यहाँ पर चीन के लिए पूछा गया तो मैकमोहन रेखा होगा। क्या क्या आंसर आएगा? चलिए बताइए, आप लोग कमेंट करें।
चलिए आप कमेंट करें, ठीक है। भारत द्वारा पृथ्वी का कितने प्रतिशत तरह आच्छादित है? यहाँ पर देखिए भारत का जो पृथ्वी का कितने प्रतिशत है, 24 है ना, 2.4। ये पॉइंट है, ये पॉइंट बीच में जो लगा है ना वो पॉइंट है। डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन के जनक के रूप में किसे माना जाता है? हरित क्रांति, बिल्कुल सही है, सभी लोगों का आंसर आ चुका है। चलिए इसके बाद है 1565 में विजयनगर साम्राज्य, देखो पैंसठ सुनते ही यहाँ पर ए आंसर लगा दिया है राकेश ने, बिल्कुल सही है, तालीकोट का युद्ध आएगा, ठीक है, जो मुस्लिम राज्यों के बीच युद्ध लड़ा गया था। Okay very good. प्रथम पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य क्या नहीं था? अब यहाँ नहीं था पूछा गया है, यानी कि आपको मूल्य स्थिरता नहीं होगा प्रथम पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य। जबकि उद्देश्य क्या था? कृषि पर ध्यान केंद्रित करना, तीव्र औद्योगिक करना और परिवहन करना, ये तीनों ही है जो प्रथम योजना का उद्देश्य था, लेकिन यहाँ पर नहीं है पूछा गया है तो आपका मूल्य स्थिरता आ जाएगा, ठीक है, मूल्य स्थिरता आ जाएगा, बिल्कुल सही है। एक्स किरणों के आविष्कार हैं डब्ल्यू सी रोंटजन, जो एक्स किरण के आविष्कारक कौन है? डब्ल्यू सी रोंटजन है, ठीक है। जल्दी जल्दी क्लियर करें, कंप्यूटर की क्लास भी स्टार्ट करनी है, ठीक है। किस स्थान में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में बैरक, हाँ बिल्कुल सही है, डी आ रहा है, बैरकपुर आ रहा है यहाँ पर। भारतीय सिपाहियों ने सर्वप्रथम विद्रोह किया था बैरकपुर ने, यार बिल्कुल सही डी। इस राज्य के दल्ली राजहरा की पहाड़ियों किस खनिज के अयस्क के लिए माना जाता है? लौह अयस्क के लिए। कई लोग चूना बोल रहे हैं, जो चूना पत्थर होता है ना वो सबसे ज़्यादा बलौदा बाजार जिले में पाया जाता है, ठीक है। चूना पत्थर बलौदा बाजार जिले में पाया जाता है, ये आपका आ जाएगा इसका आंसर। दल्ली राजहरा की पहाड़ियों में लौह अयस्क पाया जाता है, इसका आंसर आपका सी होगा, लौह अयस्क पाया जाता है। ये आपका चूना पत्थर कहाँ पाया जाता है? चूने का पत्थर बलौदा बाजार जिला में पाया जाता है, ठीक है, बलौदा बाजार जिला में पाया जाता है। बॉक्साइट कहाँ पाया जाता है? जल्दी से कमेंट करें, बॉक्साइट कहाँ पाया जाता है? चलिए, निम्न में से कौन सा जैव विविधता का पिता यानी कि जनक कहलाता है? तो ये आपका विल्सन होगा, ठीक है। एक विल्सन जो है जैव विविधता का पिता या जनक कहलाता है। यदि भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई द्वारा कैश रिजर्व रशिया के लिए किया जाता है तो क्या होगी, इसकी कीमत क्या होगी, बढ़ेगी या फिर कम होगी? यदि भारतीय रिजर्व यानी कि आरबीआई द्वारा कैश रिजर्व की जो रशिया है, रशिया के लिए किया जाता है, किसके लिए किया, तो ऋण की सुविधाएं किससे होगी, बढ़ेगी ना, बिल्कुल सही।
जब कोई वस्तु किसी द्रव में, ठीक है, जब कोई वस्तु किसी द्रव में या फिर पूरी अधूरी डूब जाती है तो उसके भार भार में जो कमी प्रस्तुत होती है, कमी जो हटाए गए द्रव के भार के बराबर होती है, इस सिद्धांत का प्रतिपादन आर्किमिडीज ने किया था, ठीक है। चलिए इसका आंसर आप बताइएगा क्या आएगा। निम्न में से कौन सा राष्ट्रीय प्रजातांत्रिक गठबंधन का अंग नहीं है? ये आपका नहीं है, नहीं है। जल्दी से कमेंट कीजिएगा। Rashtriya Lok Samta party, Rashtrawadi Congress party, Kerala Congress party, Naga people's front या फिर झारखंड मुक्ति मोर्चा। जल्दी कमेंट कीजिए इसका आंसर क्या आएगा। आप सभी के लिए प्रश्न है। जो लोग, हाँ बिल्कुल, जो लोग कंप्यूटर की तैयारी करना चाहते हैं, डेली सात बजे क्लासेस कराई जा रही है और गणित की क्लास आपका पाँच बजे रहने वाली है, ठीक है। ये आज की क्लास चल रही है भारत का सामान्य ज्ञान, ठीक है, भारत का सामान्य ज्ञान की क्लास चल रही है, ठीक है। क्या आएगा इसका? लोक जन जन क्या क्या कमेंट किए थे? दो तीन और पाँच की किन लोगों का आंसर आया है? कितने लोगों का आंसर दो तीन और पाँच आ रहा है? दो तीन और पाँच गठबंधन का अंग यहाँ पर नहीं है पूछा गया है, किसी का आंसर नहीं आया है। क्या है मोहन, आप तो अभी कमेंट कर रहे हो, यहाँ पर मैं आपको आंसर बता दिया हूँ तो आप कमेंट कर रहे हो, जब आपको पहले कमेंट करना था। भारत में उन्नीस सौ तिरानवे में किस न्यायाधीश के विरुद्ध पदच्युति प्रस्ताव प्रारंभ किया गया था? भारत के सामान्य ज्ञान में ऐसा ही प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है। आप इसको रट्टा मार लीजिए, ठीक है, आप इसको रट्टा मार लीजिए। मोहन, सीता पूछ रही है कि इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर आपका रामास्वामी होगा, लेकिन ये दो रामास्वामी हैं यहाँ पर, तो आपका वी रामास्वामी होगा। यहाँ पर पूछा गया है प्रस्ताव प्रारंभ किया गया था। भारतीय संसद के द्वितीय सदन यानी कि राज्यसभा के विषय में क्या सही है? जल्दी से कमेंट कीजिएगा। यह भंग नहीं किया जा सकता, इसका कार्यकाल छः वर्ष का होता है, आपातकाल में इसकी अवधि बढ़ाई जा सकती है, या एक स्थायी सदन है, या उपराष्ट्रपति इसकी अध्यक्षता करता है। जल्दी से कमेंट करें इसका आंसर क्या आएगा, जल्दी से कमेंट कीजिएगा। भारत की जो संसद, ये आप बताइए राज्यसभा के विषय में क्या सही है।
जल्दी से बताइएगा, एक चार पाँच किसका आंसर आ रहा है? ये जो राज्यसभा है भंग नहीं किया जा सकता। इसके बाद यह एक स्थायी सदन है और उपराष्ट्रपति इसकी अध्यक्षता करता है। ठीक है, क्या क्या आ रहा है? एक चार पाँच, एक चार पाँच। यह भंग नहीं किया जा सकता राज्यसभा, जबकि लोकसभा में क्या किया जा सकता है? लोकसभा में भंग किया जा सकता है। लोकसभा में क्या किया जा सकता है? भंग किया जा सकता है, जबकि इसका कार्यकाल, राज्यसभा का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है, जबकि छः वर्ष किसका होता है? लोकसभा का। ठीक है, चलिए, निम्न में से कौन सा मंत्रिमंडल का एक प्रकार नहीं है? क्या आएगा? War cabinet, parliament cabinet, kitchen cabinet या शैडो कैबिनेट? क्या आएगा जल्दी से बताइएगा। इसका एक प्रकार नहीं है तो आपको वार कैबिनेट जो है नहीं होगा, जबकि पार्लियामेंट कैबिनेट यानी कि पार्लियामेंट का मतलब होता है संसद, कैबिनेट का मतलब होता है मंत्रिमंडल। ठीक है, क्या आएगा इसका आंसर? ऑप्शन ए होगा, जो वार कैबिनेट होगा यानी कि युद्ध मंत्रिमंडल होगा, यह एक प्रकार का नहीं है। जबकि अगर पूछा जाए कि अगर है करके पूछा जाता, ये आपके ऑप्शन में नहीं रहता, मंत्रिमंडल का एक प्रकार है पूछता तो आपको मंत्रिमंडल, संसद, रसोई और छाया मंत्रिमंडल तीनों ही आंसर आ जाता, जबकि यहाँ पर नहीं है पूछा गया है तो आपका आंसर ए होगा। माइकल फैराडे किसके आविष्कार के लिए जाने जाते हैं? तो आपका विद्युत चुंबकीय प्रेरण के लिए जाने जाते हैं। ठीक है, 1945 ईस्वी में आज़ाद हिंद फौज के विरुद्ध किस स्थान पर मुकदमा आयोजित किया गया था? इसका आंसर आएगा इनमें से कोई नहीं, ये किसी का भी नहीं आएगा। तो आप बताइए कमेंट में इसका आंसर क्या होगा, किसके विरुद्ध मुकदमा आयोजित किया गया था? जल्दी से कमेंट करके उत्तर दें। जिन लोगों को पता है कमेंट करें। इस राज्य के वर्तमान राज्यपाल यानी कि निम्नलिखित में किस प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे हैं? इसमें से भी कोई नहीं आएगा। निम्न में से किस देश ने संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा परिषद में सीट लेने से इनकार कर दिया है? आपका सऊदी अरब की जो है वो राष्ट्र संघ में, संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा परिषद में सीट लेने से इनकार कर दिया गया है, वो सऊदी अरब के हैं। ठीक है, हाल ही में राज्य विधानसभा के कितने सत्र को मानसून लिया गया है? ये 2014 में पूछ चौदह की क्वेश्चन है, ये पूछा गया है कि अभी हाल ही में यानी कि 2014 में राज्य के विधानसभा का कितने दिन तक मानसून सत्र हुआ था? तो ये आपका आएगा पाँच दिन। यहाँ पर पूछा क्या गया, 2014 में राज्य के विधानसभा का कितने दिन का मानसून सत्र हुआ था? ठीक है, पाँच दिन का। इसके बाद इस राज्य का प्रवासी पक्षी विहार निम्नलिखित किस बोध पर बनाया जाना के लिए प्रस्ताव किया था? ये गिधवा बांध है। ठीक है, ये क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है कि 2013 का साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हुआ था, ये मृदुला गर्ग है जो 2013 में साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हुआ था। ठीक है, बिल्कुल सही है। इसके बाद है कि फीफा विश्व कप फुटबॉल में 2014 में गोल्डन बूट का पुरस्कार किसने प्राप्त किया था? जल्दी से कमेंट करें, इसका आंसर क्या आएगा। 2014 में गोल्डन बूट का पुरस्कार किसे प्राप्त किया था? लियोनस मेसी। सभी का आंसर ए आ रहा है, जबकि ए आंसर आपका गलत होगा। ये रॉड्रिगेज है, जेम्स रॉड्रिगेज, ठीक है, जो 2014 में गोल्डन बूट का पुरस्कार प्राप्त किया था। ठीक है, आइए वायु में वायु मारक मिसाइल ये आपका अस्त्र आएगा, जो भारतीय वायु में से जो वायु मारक मिसाइल है वो आपका अस्त्र होगा। वायु में वायु मारक मिसाइल अस्त्र है। और इस राज्य के निम्नलिखित कौन से नेता है जो मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री रहे हैं? तो आपको पंडित रविशंकर शुक्ल जी हैं जो मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री बने थे। ठीक है, और इस राज्य के उच्च न्यायालय के प्रथम कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो यह आप बताइएगा न्यायमूर्ति आर एस गर्ग। ठीक है, आर एस गर्ग ये जो है उच्च न्यायालय के प्रथम कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश थे। चलिए ये क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है कि अगस्त 1930 में इस राज्य के किस स्थान पर जंगल सत्र हुआ था? आप सभी को बताएंगे रुद्री नवागांव, जो 1930 में जंगल सत्याग्रह हुआ था और 1818 से 1830 तक ये जो ब्रिटिश संरक्षण का काल में हुआ था। सुप्रीमेंटेंडेंट प्रथम ये आपका कैप्टन एडमंड आएगा। ठीक है, बिल्कुल सही है। ये किस वर्ष राय-, रायपुर का जो स्वतंत्र हुआ था? 1942 में परसराम सोनी के द्वारा। ठीक है, परसराम जो सोनी है रायपुर षड्यंत्र केस हुआ था 1942 में। ठीक है, चलिए भारत छोड़ो आंदोलन के समय यह महत्वपूर्ण घटना हुई थी, इसको डिटेल से समझ लीजिएगा। ठीक है, जिसके प्रमुख नेता परसराम सोनी जी थे। यह 1942 में घटित घटना है जिसे रायपुर षड्यंत्र केस के नाम से जाना जाता है। ठीक है, चलिए आप कमेंट में बताइए कि इस राज्य में 1920 में हुई प्रथम मजदूर हड़ताल यानी कि कब हुआ था? ठाकुर प्यारे लाल सिंह के नेतृत्व में, ठीक है। छत्तीसगढ़ में ये आपको नोट कीजिएगा, छत्तीसगढ़ में मिल मजदूर आंदोलन के नेतृत्व में जो ठाकुर प्यारेलाल सिंह थे, जिसे प्रथम मिल मजदूर आंदोलन 1920 में 36 दिन तक और द्वितीय 1924 व तृतीय मजदूर मिल आंदोलन उन्नीस सौ सैंतीस में हुआ था। ये कभी भी अगर एग्जाम में पूछ लिया जाता है मिल मजदूर योजना से, तो छत्तीसगढ़ में मिल मजदूरों का जो आंदोलन हुआ था, नेतृत्वकर्ता कौन है? ठाकुर प्यारेलाल सिंह थे, जिसके प्रथम मिल मजदूर आंदोलन 1920 में हुआ, वो 36 दिन तक चला, द्वितीय 1924 में और तृतीय उन्नीस सौ सैंतीस में हुआ है, ठीक है। और ये आप बताइएगा, ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है छत्तीसगढ़ के सामान्य ज्ञान से, ये छत्तीसगढ़ का सामान्य ज्ञान का क्वेश्चन है। इस राज्य के कंडेल ग्राम में यानी कि 1920 ईस्वी में कौन सा भारतीय सत्याग्रह की आयोजित की गई थी? नहर सत्याग्रह, ठीक है। एक और लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं आप सभी के लिए। इस राज्य के प्रथम मुख्य सूचना आयुक्त के रूप में किसे सेवा किया गया है? तो ए के विजयवर्गीय है जो प्रथम मुख्य सूचना आयुक्त रह चुके हैं, ठीक है। और आप सभी के लिए क्वेश्चन है, इसका आंसर आप जरूर बताइएगा क्या आएगा। इस राज्य के कलचुरी शासक ने सकल कौशलाधिपति की किस सन के संरक्षण के धारण किया था? ऑप्शन बी बहुत लोगों का आंसर आ रहा है। ऐसे ही आप सभी आंसर आता रहे और डेली क्लास करते रहें, ठीक है। जो लोग हॉस्टल वार्डन ने एसआई भर्ती कंप्लीट करना चाहते हैं तो वीडियो पर जुड़े रहें, वीडियो को शेयर करें, ठीक है। ये टेस्ट आज का ख़त्म होता है। चलिए, पृथ्वीदेव प्रथम बहुत लोगों का आंसर आया है, वेरी गुड, ठीक है। कि जितने लोगों का बी आंसर आया हुआ है उन सभी को वेरी गुड, ठीक है, उन सभी को वेरी गुड। जो छत्तीसगढ़ में यहाँ पर कलचुरी शासक सकल कौशलाधिपति की धारण की थी पृथ्वीदेव प्रथम ने, ठीक है। इसके बाद एक और क्वेश्चन है जी, शासनकाल में चीनी यात्री हेनसांग इस राज्य की स्थित सिरपुर में भेंट दी थी, तो महाशिवगुप्त बालार्जुन है, ठीक है। कौन है? बालार्जुन, ठीक है। देखिए इसको नोट कीजिएगा, छह सौ उनचालीस ईसा पूर्व में चीनी यात्री हेनसांग ने छत्तीसगढ़ की यात्रा की थी, ठीक है। चीनी यात्री हेनसांग ने किसके काल में यात्रा की थी? हेनसांग, चीनी यात्री हेनसांग, ठीक है, जिसमें सितकुन की यात्रा की थी। इसका विवरण उसकी रचना सियुकी में यानी कि छत्तीसगढ़ को किया है, ठीक है। और उल्लेखित इस समय महाशिवगुप्त बालार्जुन था, ठीक है। आज के लिए इतना ही, कल क्लासेस करेंगे छत्तीसगढ़ की पूरी जानकारी। चलिए पूरा ये सब कल क्लास करने वाले हैं, ठीक है। ये जितने भी क्वेश्चन आए हैं एग्जाम में आया हुआ है, ठीक है, बिल्कुल कल क्लास।